नमस्कार स्टूडेंट, आपका स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel science class and GK पर। देखो, lab assistant 2022 के अगर हम यहाँ पे बात करें कि आपके पास आज से लगभग 90 दिन सेंस है और 90 दिन के अंदर आपको किस प्रकार से तैयारी करनी है। और इस वीडियो के अंदर जो मेन हम बात करेंगे वो जीके के पोर्शन के अंतर्गत रहेगी कि जीके का पोर्शन आपको 90 दिनों के अंदर कैसे क्लियर करना है, टॉपिक कौन से हैं, कितने नंबर के आएंगे, कौन से टॉपिक को आपको ज़्यादा फोकस करना है। तो कंप्लीट हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे और सारे स्टूडेंट वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें यहाँ पे। और अंत में मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन सी बुक है वो लेनी है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। सबसे पहले देखो, आपके 90 दिन आपके बाकी, अगर 4 जून को मान के चले भी 4 जून को आपके एग्जाम होने वाला है तो आपके 90 दिन बाकी, और इन 90 दिनों के अंदर आपको क्या करना है तो वो कंप्लीट जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको मिलेगी। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे जीके के पोर्शन के अंदर कि हमारा जो जीके का पोर्शन है, इस जीके के पोर्शन के अंदर आपके टोटल जो टॉपिक्स है वो कितने टॉपिक्स हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स है इसके अंदर यहाँ पे, और आपको कौन से टॉपिक और कैसे पढ़ने वो कंप्लीट हम बात करेंगे। पहले सबसे पहले देखो, हम बात करते हैं यहाँ पे जीके के पोर्शन। तो जीके के अंदर एक यहाँ पे हिस्ट्री का पोर्शन रहेगा आपके, एक हिस्ट्री का पोर्शन है इसके अंदर यहाँ पे। इसके अलावा आर्ट और कल्चर का पोर्शन है इसमें, यहाँ पे ध्यान में रखना आर्ट और कल्चर का पोर्शन है। इसके अलावा यहाँ पे साहित्य का भी पोर्शन रहेगा इसमें, यहाँ पे परंपराएं, विरासत एवं राजस्थान का भूगोल। तो एक बात आप मेन ध्यान में रखना भाई, राजस्थान जीके के आप कोई भी बुक्स लेके आओगे तो उसमें साथ में पॉलिटी वाला जो पोर्शन है वो भी उसके अंदर रहता है पॉलिटिक्स का, तो वो आपको पोर्शन नहीं पढ़ना, उसको स्किप कर देना है, ठीक है। फिर हम चलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट, ज़्यादा आपको जिस पार्ट के ऊपर फोकस करना है वो ध्यान में रखना, आप आर्ट और कल्चर वाले पार्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस करना, क्योंकि इसमें से आपके क्वेश्चन हैं वो हर बार ज़्यादा पूछे जाते हैं। आप चाहिए 2018 का पेपर उठा के देख लेना, 2000 आपके जो 16 के अंदर हुआ था वो उठा के देख लेना। एक तो आर्ट कल्चर और एक आपकी भूगोल। हिस्ट्री से इतने भी नहीं पूछे जाते, लेकिन आर्ट कल्चर और भूगोल है, इनको एकदम अच्छे से कवर कर लेना। फिर बात करते हैं यहाँ पे कि जो जीके वाला पोर्शन है इसके अंदर टोटल आपके 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कितने क्वेश्चन रहेंगे यहाँ पे जीके वाले पोर्शन के अंदर? टोटल 100 क्वेश्चन आपके सामने रहेंगे। तो सर क्या 100 क्वेश्चन एग्जाम के अंदर करने ज़रूरी है? जी बिल्कुल नहीं। आपको जो एकदम अच्छे तरीके से जो क्वेश्चन आए एग्जाम के अंदर उन्हीं क्वेश्चनों को अटेंड करना है। मेन जो आपका टारगेट होना चाहिए कि आपके सामने टोटल 300 क्वेश्चंस रहेंगे। 300 क्वेश्चंस में से लगभग जो आपको क्वेश्चन अटेंड करने हैं ध्यान में रखना यहाँ पे साइंस वाले पोर्शन और जीके वाले पोर्शन में वो लगभग आपको यहाँ पे 300 क्वेश्चनों में से ध्यान में रखना 250 के आसपास के 230 के आसपास आपके क्वेश्चन है वो आपको अटेंड करने हैं।
ज़्यादा अटेंड भी नहीं करना क्योंकि आपके गलत होने के चांस भी बनते हैं और फिर आपकी नेगेटिव मार्किंग रहेगी तो डाउन जाने के चांस रहेंगे। तो आपको लगभग 230 प्लस या 240 प्लस आप टारगेट लेके चलिए कि आपको इतने क्वेश्चन सॉल्व करने। अगर क्वेश्चनों का नंबर 300 होता है तब की मैं आपको बात कर रहा हूँ। अगर मान लो कि आपके सामने यहाँ पे ध्यान में रखना जीके के भी अगर 100 क्वेश्चन हो और आपके यहाँ पे साइंस का पोर्शन है इसके अगर 200 क्वेश्चन हो, टोटल 300 क्वेश्चन होते हैं, तो आपको टारगेट रखना है कि 240 प्लस या 230 प्लस आप क्वेश्चन करके ज़रूर आए। ये पहली बात तो आप टारगेट आज से बना लें। फिर हम बात करते हैं यहाँ पे कि आपके पोर्शन के अंदर यहाँ पे मुख्य रूप से कौन-कौन सा भाग है वो आपके इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तो सबसे पहले देखो हम यहाँ पे बात करते हैं इसके अंदर, इसी वीडियो के अंदर एक बार मैं स्क्रॉल डाउन कर देता हूँ। यहाँ पे हम बात करते हैं इसके सिलेबस के अंदर भी यहाँ पे बात करते हैं कि हमारा सिलेबस है वो आपके क्या रहने वाला है। सबसे पहले आपके देखो आर्ट कल्चर की बात की गई, हिस्ट्री की भी बात की गई, साथ में यहाँ पे हिस्ट्री वाला भी पोर्शन है। और हिस्ट्री वाले पोर्शन के अंदर यहाँ पे देखो सबसे पहले राजस्थान इतिहास के प्रमुख स्रोत ये पोर्शन है, प्राग ऐतिहासिक सभ्यताएँ, तो आपको सभ्यता वाला पोर्शन जरूर पढ़ना है क्योंकि इनमें से कोई भी एग्जाम हो सभ्यता वाले पोर्शन के अंदर क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है। फिर देखो नेक्स्ट यहाँ पे जो ज़्यादातर क्वेश्चन हर एक एग्जाम पूछे जाते हैं वो मैं आपको टॉपिक बता देता हूँ। एक धार्मिक आंदोलन है और लोक देवी देवता है, इनमें से भी कई बार क्वेश्चन आता है हर एक एग्जाम के अंदर आप देख सकते हो। हस्तशिल्प कलाएं, शैलियाँ, इनसे रिलेटेड पूछा जाता है। क्षेत्रीय बोलियों से, वाद्य यंत्र और आभूषण, ये तो आप हंड्रेड परसेंट ले लो कि इसमें से आपको दो या तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ये जो आपके मेले, त्यौहार, लोक संगीत, लोक नृत्य वाद्य यंत्र और आभूषण, इसमें से हंड्रेड परसेंट आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पे एक ये फिफ्टीन नंबर का जो ये टॉपिक है कृषक एवं जनजाति आंदोलन, ये भी हंड्रेड परसेंट है कि इसमें से आपको दो क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे यहाँ पे। तो ऐसे ये जो टॉपिक्स है इनको आप हंड्रेड परसेंट पूरा याद करके जाइए। और इसके अलावा ये जितने भी आपके टॉपिक्स जैसे कि यहाँ पे एकीकरण है, इसके भी बहुत ज़्यादा चांस बनते हैं कि इसमें भी हर एक एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये तो आपके हिस्ट्री आर्ट कल्चर का यहाँ पे टॉपिक है। अब नेक्स्ट देखो यहाँ पे नेक्स्ट पोर्शन की तरफ चलते हैं और उसके अंदर भी यहाँ पे बात करते हैं कि वो पोर्शन आपको कैसे यहाँ पे कंप्लीट करना है। थोड़ा मैं स्क्रॉल डाउन कर देता हूँ और ये आपके सामने यहाँ पे जियोग्राफी का टॉपिक है, ठीक है। और जियोग्राफी वाला जो पोर्शन है इसके अंदर विशेष रूप से आपको कौन सा टॉपिक पढ़ना है, तो जियोग्राफी के अंदर देखो एक तो आपको राजस्थान की स्थिति के संदर्भ में टॉपिक पढ़ लेना, लंबाई चौड़ाई, कौन कौन सा आपके यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय आपकी राज्य है सीमा बनाते, कौन सा आपके देश सीमा कितनी बनाता है, स्थलीय सीमा कितनी होती है, वो सारी ध्यान में रखना। समीपस्थ बंदरगाह आपकी कांडला बंदरगाह, ये ध्यान में रखना है, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है।
इसमें देखो एक तो यहाँ पे अफवाह तंत्र, नदियों से रिलेटेड क्वेश्चन आपके हर बार पूछा जाता है हर एक एग्जाम के अंदर, और आपके साइंस है तो साइंस के अंदर ध्यान में रखना प्राकृतिक वनस्पति, वन्य वन्य जीव संरक्षण, पर्यावरणीय एवं पारिस्थितिक मुद्दे और आपके मरुस्थलीकरण, इन चारों टॉपिक में से आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पे चार से पाँच क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलेंगे। ठीक है, तो साइंस के पोर्शन से रिलेटेड ये चीज़ें हैं तो आपको ये चीज़ें ज़रूर पढ़नी चाहिए यहाँ पे। और इसके अलावा देखो यहाँ पे बहुउद्देशीय परियोजना और सिंचाई परियोजना, इसमें से भी आपके हंड्रेड परसेंट दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे यहाँ पे एग्जाम के अंदर। तो इन चीज़ों को आप ज़रूर पढ़ें, यहाँ पे जो मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ इनको हंड्रेड परसेंट आप याद करके जाएं। अब बात आती है यहाँ पे कि सर चीज़ें याद तो कर लेंगे, चीज़ें हम पढ़ रहे हैं, लेकिन स्टूडेंट्स के सामने सबसे बड़ी जो समस्या आती है कि सर चीज़ें याद नहीं होती जीके के अंदर। देखो आपको एग्ज़ाम क्रैक करना है, आपको इस एग्ज़ाम के अंदर पीएचईडी नहीं करनी, ठीक है, सिर्फ आपको एग्ज़ाम क्या करना है, क्रैक करना है। तो चीज़ों को एक बार आप क्या करो, पढ़ो। ज़्यादातर हो सके आपसे तो आप जितना हो सके जी जीके का एमसीक्यू सॉल्व करो। बहुत सारे यूट्यूब चैनल जीके का एमसीक्यू करवा रहे तो वहाँ से आप जीके का एमसीक्यू सॉल्व कर लो, या फिर आप खुद एमसीक्यू सॉल्व करना चाहते हो तो एक धरोहर की बुक आती है, उसके अंदर टॉपिक वाइज हर एक टॉपिक है, उस टॉपिक को समझाए, उसके बाद में उसके सौ पचास क्वेश्चन और है ऑप्शन के, वो आप क्वेश्चन सॉल्व कर लो एमसीक्यू के, तो आपका सारा आपके जीके का जो पोर्शन है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो मैं यही कहता हूँ कि आप जीके के अंदर एमसीक्यू सॉल्व करो। जॉब लगने के बाद में कोई नहीं पूछेगा आपको यहाँ पे कि जनजातीय आंदोलन कौन सा कहाँ पे हुआ था, गरासियों का कोई नृत्य बताओ, आभूषण बताओ, कोई नहीं पूछेगा जीके के अंदर, और ना ये चीज़ें आपकी जीके में वापस काम आने वाली, ठीक है, जॉब लगने के बाद। हाँ ठीक है, आप तैयारी करोगे आगे तो ठीक है, आपके लिए बेटर है, लेकिन एक बार आप जीके के अंदर मेरा जो राय है, मैं फिर से कहूँगा यहाँ पे, आप जितना हो सके एमसीक्यू सॉल्व करो, चीज़ें कम पढ़ो जीके के अंदर। देखो एग्जाम को क्रैक करने का जो तरीका होता है वो आपकी स्मार्ट तरीका होता है, ठीक है। कभी भी भेड़ चाल चलने से आपको एग्जाम के अंदर सफलता नहीं मिल सकती, आपको स्मार्ट स्टडी करनी पड़ेगी, क्योंकि कंपटीशन बहुत हाई है आज के दिन के अंदर। आपको वो चीज़ें खुद ढूंढनी पड़ेगी कि एग्जाम आपके एग्जामिनर है वो क्या पूछ सकता है, ठीक है। अब ये भी नहीं पूछेगा भाई आपके राजस्थान का सबसे छोटा जिला कौन सा है, सबसे बड़ा जिला कौन सा है, सब जानते हैं, लेकिन वो ये चीज़ पूछेगा कि आपकी कौन सा स्टूडेंट, कौन सी चीज़ नहीं आती स्टूडेंट्स को, वो चीज़ आपसे ज़रूर पूछेगा। तो बस आपको ये जो टॉपिक्स है जो मैंने आपको बताए थे उनको एक बार आप नोट करके उनको हंड्रेड परसेंट याद करें, और जितना हो सके आप एमसीक्यू सॉल्व करें, और एक आपकी धरोहर की जो बुक है वो ज़रूर बाई कर लें। तो ये तीन चीज़ों के ऊपर मैंने इस वीडियो के अंदर फोकस किया है। अब आपकी कोई भी प्रॉब्लम आ रही है स्टडी के अंदर तो वो भी आप कमेंट्स ज़रूर करते हैं। मिलते हैं वापस नेक्स्ट वीडियो के अंदर।